सब्सक्राइब कर लीजे हमारा यूटूब चैनल दफ्रंट और बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन ज़रूर लीजे नमस्कार मैं हूँ वीवेक प्रकाश और आप देख रहे हैं दफ्रंट लखनव अपनी तहजीब के लिए जाना जाता है पूरे विश्व में लखनवी तहजीब जो है वो मशूर है लेकिन आज अगर इस सवाल उठाने की हमें ज़रूरत पड़ रही है और अगर हम यह पूछ रहे हैं क्या यही है लखनवी तहजीब तो जाहिर है आप सोच रहे होंगे कि हम ऐसा क्यों कह रहे हैं लेकिन जिस तरीके के हालात इस वक्त लखनव के बने हुए हैं जिस तरीके की तस्वीरे लखनव की देखने को मिल रही हैं उसमें शायद यही कहना पड़ रहा है पूरा भारत आज बंद किया गया है विपक्षियों के दोरा विपक्षी राजनितिक पार्टियों के दोरा बंद का हवान किया गया है देश भर में प्रदर्शन हो रहे हैं देश भर में लोग सड़कों पर उत रहे हैं लेकिन लखनव की जो हालत है इस वक्त वो काफी भयानक है और डरावनी है जी हाँ लखनव में कोट के बाहर हजारों के संख्या में पुलिस की गाड़ियों और पुलिस की मोटर बाइक्स को जो है वो जला दिया गया है इसके अलावे मदे गंज पुलिस स्टेशन के पुलिस चौकी जो है उसके बाहर आगजनी की गई है थाने के अंदर तोड़ फोड़ की गई है लखनव के और खास करके पुराने लखनव के अलग-अलग इलाकों में इस वक्त जो है वो घमासान मचा हुआ है और हिंसा की कई स सारी तस्वीरें देखने को मिल रही है सामने आ रही है सवाल यह उठता है कि प्रदर्शन विरोध क्या इस तरीके से होना चाहिए क्या विरोध और प्रदर्शन करने का जो आपका तरीका है अगर आपके अंदर आप अगर विरोध करना चाहते हैं CAA का Citizenship Amendment Act का जो विरोध आज पूरे देश में हो रहा है उसके विरोध को जताने का क्या यही तरीका है कि आप सरकारी संपत्तियों को नुकसान पहुचाएं ठाने को आग लगा दें पुलिस ठाने में आप तोड़ फोड़ करें कोट के बाहर आग जनी करें जो यातायात के साधने उनको रोग दिय जाएं ट्रेने रोग दी जाएं लेकिन इस वक्त जो हालात यूपी और अन्य शहरों के देखने को मिल रहे हैं वो कमो बेश ऐसे ही हैं संभल से लेकर के लखनव तक और यूपी के कई अन्य जिलों में इसी तरीके के हालात दिख रहे हैं जहां हिंसा और आग जनी की घटन सामने आ रही हैं सुबह सुबह जो है आपको बता दें कि सुबह सुबह यूपी के जो डी जी पी हैं उन्होंने साफ तोर से ये कहा था कि किसी भी तरह की हिंसा को बरदास्त नहीं किया जाएगा और पुलिस चाक चौबंद रखी गई है सारी बेवस्था पुलिस को मुस् हजारों की संख्या में पुलिस वाले तैनात हैं आसु गोले छोड़े जा रहे हैं लाठी चार्ज की कोशिश हो रही है और पुलिस उपद्रवी तो पहुचने की कोशिश कर रही है लेकिन जो प्रदर्शनकारी हैं उनकी तरफ से गोलिया चलाने तक की आवाज सुनाई द हैं उनको भी पुलिस खीशती हुई दिखाई दे रही है और वो प्रदर्शन करने के लिए जब वो सड़क पर उतरे थे लेकिन वो लोग हिंसात्मक्द प्रदर्शन के लिए नहीं निकले देश के कई हिस्सों में जो है जो प्रदर्शन है सरकार भी कह रही है कि अगर पहजिब नहीं है जनाब इससे उबरिये हिंसा से किसी भी समस्या का समाधान नहीं हो सकता इसलिए हिंसा को रोकिए दफरंट भी आपसे ये अपील करता है कि आप बेशक अगर किसी मुद्दे का विरोध कर रहे हैं या किसी एक्ट का विरोध कर रहे हैं आप अपनी बात क कहिए किसी मंद से कहिए लेकिन विरोध का ये तरीका हिंसात्मक तरीका कत्तई को बोल नहीं है अभी तक के लिए इतना ही धन्यवाद पिर कोग्यक तरीका क्कुरू नहीं है अभी तरीका है वन्यवाद के ईन्यवाद क्वेए नहीं पिरोगे